ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, सोमवार के दिन अष्टमी का पढ़ना बेहद ही शुभ माना जाता है। इस दिन भगवान शिव और माता दुर्गा को भोग लगा करके कुछ चीज़ें आपको खानी है, इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। अष्टमी का जो दिन होता है, बहुत बड़ा दिन होता है। माता गौरी का, महागौरी का इस दिन ध्यान किया जाता है, कंच के बैठाए जाते हैं, पूजन किया जाता है। और इस दिन अगर सोमवार पड़ता है तो यह बहुत ही शुभ सहयोग माना गया है। इस दिन आप सबसे पहले भगवान शिव जी का अभिषेक करेंगे। अभिषेक करते समय ओम नमः शिवाय मंत्र का आपको जाप करना है, गंगा जल से भगवान शिव जी का अभिषेक करना है। फिर आपको भगवान शिव को भस्मी अर्पण करनी है। उसके बाद में भगवान शिव के सामने आपको दीपक जला देना है। फिर आपको बेलपत्र, पांच बेलपत्र और पांच ही चावल के दाने आप शिवलिंग पर अर्पण करेंगे ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए। चावल आप ज़्यादा भी अर्पण कर सकते हैं, लेकिन बेलपत्र के हिसाब से करें तो ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद में आप माता दुर्गा की पूजा करेंगे। माता दुर्गा की पूजा करें। माता दुर्गा के सामने आपको फल रखने हैं, केले का फल रखना है, शहद रखना है। माता दुर्गा के सामने श्रृंगार रखना है महिलाओं को, और माता दुर्गा को चुनरी अर्पण करनी है। उसके बाद में माता दुर्गा के सामने अब शिवलिंग पर बेलपत्र इस प्रकार चढ़ाना, जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, चिकना वाला हिस्सा शिवलिंग से टच करना चाहिए और चावल इसी प्रकार चढ़ाने हैं। और वहाँ से चावल ले लेने हैं आपको, जो चढ़ाए चढ़े हुए चावल है वो आपको वापस ले लेने हैं। जिनको पुत्र की कामना है उनको। माता दुर्गा की पूजा करते समय माता के मंत्रों का जाप करेंगे। और फिर आप माता के सामने रखा हुआ जो प्रसाद है, जो माता के सामने आपने प्रसाद अर्पण किया है, वो प्रसाद भी आपको ले लेना है। फिर पति पत्नी दोनों को मिलकर के यह प्रसाद खाना है। यह प्रसाद में बड़ी शक्ति है और आपकी मनोकामना पूरी अवश्य होगी। दोस्तों, इस दिन आपको अपनी इच्छा बोल करके माता के हाथ में धागा बांधना है और एक दीपक तैयार करना है। वह दीपक आपको पीपल वृक्ष के नीचे जलाना है और पीपल वृक्ष की सात परिक्रमा देनी है। सात बार ही सफ़ेद वाला कच्चा सूत आपको पीपल वृक्ष से लपेटना है। इससे आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। सुख बढ़ेगा, धन बढ़ेगा, पुत्र की मनोकामना पूरी होगी और जीवन में आ रही सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। तो आप ये उपाय जरूर करें, आपको विशेष लाभ मिलेगा और आपकी मनोकामना पूरी होगी। काफ़ी सालों के बाद में ऐसा योग बनता है। इस दिन नौ राशियां बेहद ही भाग्यशाली हैं। काफ़ी सालों के बाद में ऐसा योग बनता है और इस दिन अगर नारियल का प्रसाद भी आप खाते हैं तो आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा। सबसे ज़्यादा महत्व होता है प्रसाद खाने का पूजा में, और वह आपको ज़रूर खाना चाहिए।